श्रद्य विनोध अगरवाल जी के सू मधुर भजनों को देखने के लिए कृपया गोविन की गली चानल को सब्सक्राइब, लाइक वे शेयर करें रादे रादे भौतिक पदार्थों की कामना नहीं कर रादे, कुछ तो तुने किया है, जो मेरी चाहतों ने करवटे ले लिए अगर प्यार तेरे से पाया न होता, तुझे शाम अबोना बनाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता न होती तमन नाहीं तेरे मिलन की अगर मेरे मन को तु आया न होता अगर मेरे दिल को तु आया न होता अगर प्यार तेरे से पाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता दो होठों पे मेरे दराना न होता लबों पे तेरा ये पसाना न होता तो होठों पे मेरे दराना न होता और साइकोलोजीकली बात भी देखें हमारी जुगा पे उसी का नाम बार बार में आता है जिसके प्रती मन में किसी ने किसी प्रकार की भावला मन के अंदर वो आ गया है कैना नहीं बर्दा बार बार उसका नाम निकली जाता है या उसकी यादे ही आती रहती है इसलिए क्या है यह जो होता है तो होठों पे मेरे दराना न होता लबों पे तेरा ये फसाना न होता अगर तीर नैनों से मारा न होता अगर तीर नैनों से चलाया न होता अगर तीर दिल से चलाया न होता अगर प्यार तेरे से पाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता ना फिरती मैं तेरे लिए मारी मारी ना फिरती मैं तेरे लिए मारी मारी अगर तुने खुद ही रुलाया न होता अगर तुने खुद ही रुलाया न होता अगर तुने खुद ही रुलाया न होता अगर प्यार तेरे से पाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता तो मैं भी निराशा में आशा न रखती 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 तो मैं भी निराजा में आजा न रखती किसी के लिए गर तू आया नहोता किसी के लिए गर तू आया नहोता अगर प्यार तेरे से पाया नहोता तुझे शाम अपना बनाया नहोता तुझे शाम अपना बनाया नहोता नहोती नहोती तमन नाही तेरे मिलन की अगर मेरे मन को तू आया नहोता अगर मेरे मन को तू पाया नवोता अगर प्यार तेरे से पाया नवोता लेकिन जब मैं यह कह रहा हूँ Sir, I love you, I love you अगर तुम्हें ने यह तो साफ मना करते हैं लेकिन तुम्हें तो मेरी बाते सुनकर मुश्करा रहे हूँ इसका मतलब क्या Silence is half consent यह तेरी मुश्कान है और तेरी चुप्वी है इस बात का प्रावान है कि तुमने मेरी बात स्युकार कर यह तेवी तो मुश्करा रहे हो यह तो साफ कहते हो एक तू करता होगा मेरे मेरे पास ते लिए प्यार की कोई जगए इसे तेरी खामोशी से भी तेरी मुखबत का इजहार होता है कि महबत में खामोशी का मतलब अक्सर इक्रार होता है मुखबत में खामोशी का मतलब अक्सर इक्रार होता है Silence is half concept, my dear अगर प्यार तेरे से पाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता जब तुम्हे अपना बना ही लिया तो प्यारे तेरी तेरे प्यार की बवदौलत किसी गम को गम न संदा तो कोई भी दुख सहने के लिए शक्ती चाहिए लेकिन जब मुझे ये पता चला कि तुम भी मुझे उतना ही चाहर है और प्यार कर रहे है ना जाने अंदर से आंतरी उर्जाओं के शोत उट पड़े कि दुनिया का कोई भी बड़े से बड़ा तुखा जाए मायूस नहीं होता धैर्य भी नहीं छूटता और साहस भी कम नहीं होता तेरे प्यार की बड़ालत किसी गम को गम न समझा पर तेरी आर्जू की खातिर मैंने कभी मौत भी ना चाहिए कि इसी जनम में तुझ से मिलना है तो जल्दी को मरू तुझे से मिले भी न क्यों मरू तेरी आर्जू की खातिर मैंने मौत भी ना चाहिए इसे चाहिए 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 जिन्दगी के लिए बंदगी चाहिए और बंदगी के लिए जिन्दगी चाहिए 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 जिन्दगी के लिए बंदगी चाहिए और बंदगी के लिए जिन्दगी चाहिए क्यों जब से तेरी मुहबबत इन सांसों में शुमार हुई होगी जीवन ये जिन्दगी किसी के लिए भाग लेकिन तो प्यार की मिले ऐसा नो तेरे जब से तेरी मुहबबत इन सांसों में शुमार हुई मज़ा जिन्दगी का अब आने लगा जब से मुहब्बत तेरी सांसों में शुमार हुई मज़ा जिन्दगी का अब आने लगा जब मज़ा आने लगा तभी ये कामना बदल गई कि जिन्दगी के लिए बंदगी चाहिए और बंदगी के लिए जिन्दगी चाहिए क्यों अगर प्यार दे से पाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता न होती तमन आई तेरे मिलन की अगर मेरे दिल को तुझा आया न होता अगर मेरे दिल को तुझा आया न होता अगर मेरे दिल को तुझा आया न होता अगर प्यार दे से पाया न होता अगर प्यार दे से पाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता तुझे शाम अपना बनाया न होता अगर आया न होता